साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए आपके लिए सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण 360 डिग्री करंट अफेयर्स, यानी कि यहाँ पर आपको हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में जानकारी दी जाएगी, जिससे अगर उससे संबंधित कोई अन्य प्रश्न भी आपकी परीक्षा में देखने को मिलता है तो आप उसे भी बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए बिना समय गवाए हुए टुडे सेशन की ओर चलते हैं और आपको बताते हैं कि आज के सेशन में क्या-क्या होने वाला है। आइए देखते हैं। तो टुडे सेशन की बात करें तो सबसे पहले यस्टरडे का रिवीजन कराया जाएगा, यानी कि कल हमने जो करंट अफेयर पढ़ाई है उसमें से रैंडमली तीन प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और आपको अपने आप को ये चेक करना है कि कल वाली करंट अफेयर आपको याद है या फिर नहीं याद है। उसके बाद में today Current Affairs की बात करते हैं। आज के करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्न पूरी फुल डिटेल में जानकारी आपको दी जाएगी। उसके बाद में मध्य प्रदेश करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में आपको जानकारी दी जाएगी। उसके बाद में सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से static gk बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है, तो static gk के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को आपको कराया जाएगा। उसके बाद में डेली हम एक हिस्टोरिकल प्लेस की बात करते हैं मध्य प्रदेश की, तो आज हम सोनागिरी के मंदिरों की बात करने वाले हैं जो कि दतिया जिले में स्थित है। तो उसके सोनागिरी मंदिरों के बारे में पूरी जानकारी, क्या विशेषताएं हैं, वो सारी जानकारी आपको देने वाले हैं, क्योंकि MPPSC के Unit 1 में जो पर्यटन वाला पार्ट है उसको यहाँ पर कवर करता है ये जो जैन तीर्थ स्थल है, सभी चीज़ें, ठीक है। उसके बाद में होमवर्क विद स्क्रीनशॉट, यानी कि डेली हम आपसे एक प्रश्न पूछते हैं, उसका जवाब जो लोग भी देते हैं उनका नाम आपको वीडियो के अंत में स्क्रीन पर दिखाई देता है। उसके बाद में टुडे होमवर्क, यानी कि आज भी हम आपसे एक सिंपल सा प्रश्न पूछने वाले हैं जिसका जवाब देने पर कल वाली वीडियो में आपका नाम भी देखने को मिलेगा। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर रिवीजन कर लेते हैं। आइए देखते हैं रिवीजन का पहला प्रश्न। तो देखिए, टोक्यो पैरालंपिक के लिए थीम सॉन्ग कर दे कमाल तू को किसके द्वारा लिखा गया है? राजीव सिंह, नीरू शर्मा, संजीव सिंह या फिर अनिरुद्ध चौकसी। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि संजीव सिंह के द्वारा कर दे कमाल तू के नाम से यहाँ पर एक पैरालंपिक थीम सॉन्ग लिखा गया है। ये आपको याद रखना है, महत्वपूर्ण प्रश्न ये साबित हो सकता है आपके एग्जाम के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में घोषित स्कॉच पुरस्कारों में पश्चिम बंगाल को कितने स्कॉच पुरस्कार प्राप्त हुए हैं? तीन, चार, पाँच या फिर छः। आंसर की बात कर लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि चार स्कॉच पुरस्कार यहाँ पर पश्चिम बंगाल को प्राप्त हुए हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। उत्तराखंड सरकार के द्वारा नई वात्सल्य योजना के अंतर्गत अनाथ बच्चों को कितनी राशि प्रदान की जाएगी? तीन हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार या फिर ढाई हज़ार। आंसर की बात कर लेते हैं। सही आंसर ए, यानी कि तीन हज़ार रुपये जो है वात्सल्य योजना के अंतर्गत उत्तराखंड के जो भी अनाथ बच्चे हैं उनको प्रदान किया जाएगा। तो ये कल के महत्वपूर्ण प्रश्न थे जिनका हमने रिवीजन कर लिया। आइए शुरुआत करते हैं today Current Affairs 6 August 2021 के महत्वपूर्ण प्रश्न। आइए देखते हैं पहला प्रश्न।
टोक्यो ओलंपिक में भारत के लिए दूसरा सिल्वर मेडल किसने दिलवाया है? विजेंद्र सिंह, रवि कुमार दहिया, बजरंग पूनिया या फिर इनमें से कोई नहीं। आंसर की बात करते हैं, सही आंसर बी यानी कि रवि कुमार दहिया, जो कि एक पहलवान है, रेसलर है, इन्होंने भारत के लिए दूसरा सिल्वर मेडल यहाँ पर पक्का कर दिया है। ठीक है, चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो भारतीय पहलवान रवि कुमार दहिया ने पुरुषों के सत्तावन किलोग्राम फ्री स्टाइल वर्ग में फाइनल में रूसी ओलंपिक समिति के जवूर युगेव से हार करके रजत पदक जीता, यानी कि फाइनल में हार गए, लेकिन भारत के लिए इन्होंने रजत पदक यहाँ पर दिलवा दिया है। किससे हारे हैं? तो रूसी ओलंपिक समिति के जवूर युगेव से इनको हार का सामना करना पड़ा है। ठीक है, या टोक्यो ओलंपिक में भारत का पांचवा पदक और अभियान का दूसरा रजत पदक है, यानी कि तीन कांस्य पदक और दो रजत पदक अब तक भारत की झोली में आ चुके हैं। रवि कुमार, के डी जाधव, सुशील कुमार, योगेंद्र योगेश्वर दत्त और साक्षी मलिक के बाद ओलंपिक पोडियम पर पहुंचने वाले पांचवें भारतीय पहलवान हैं। तो ये पांचवें ऐसे भारतीय पहलवान हैं जिनको ओलंपिक में कोई पदक प्राप्त हुआ है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अभी हाल ही में कृष्णदेव राय के काल का एक पत्थर शिलालेख कहाँ पर पाया गया है? कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, राजस्थान या फिर ओडिशा। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर ए यानी कि कर्नाटक में राजा कृष्णदेव राय के समय का एक पत्थर शिलालेख पाया गया है। कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो कर्नाटक राज्य के उडुपी जिले के येलूर श्री महतोभरा विश्वेश्वर मंदिर में विजयनगर सम्राट कृष्णदेव राय के शासनकाल के दौरान 1509 ईसा पूर्व का एक पत्थर का शिलालेख यहाँ पर पाया गया है, जो कि राजा कृष्णदेव राय के शासन के बारे में जानकारी यहाँ पर देता है। अब क्या क्या लिखा है उस पर वो देख लेते हैं। तो शिलालेख के शीर्ष पर सूर्य की, चंद्रमा, नंदी बैल और नंददीप यानी दीपक की एक जो है यहाँ पर आकृति बनी हुई है। शिवलिंग है, राजकथी, राजकथी का मतलब होता है शाही तलवार और पुष्प की नक्काशी की गई है। इतनी चीज़ें जो है उस शिलालेख पर आपको देखने को मिल जाएंगी। सूर्य, चंद्रमा, नंदी बैल और दीपक, शिवलिंग और एक शाही तलवार और एक पुष्प, इन सब की जानकारी उस शिलालेख पर दी गई है जो कि अभी हाल ही में कर्नाटक राज्य में पाया गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अभी हाल ही में किस अस्पताल द्वारा robot assisted joint replacement surgery शुरू करने की घोषणा की गई है? यानी कि जो घुटने की सर्जरी होती है वो अब रोबोटों के द्वारा की जाएगी। रोबोटिक्स का महत्वपूर्ण प्रश्न बनेगा, MPPSC के दृष्टि से UNIT 9 का महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकता है। गंगाराम अस्पताल, स्वरूप रानी अस्पताल, मित्रा अस्पताल या फिर इनमें से कोई नहीं। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि मित्रा अस्पताल में अभी हाल ही में robot assisted joint replacement surgery शुरू करने की घोषणा की गई है। देखिए कुछ जानकारी। तो मित्रा अस्पताल कोझिकोड में Smith and Nephew Cori robot assistant joint replacement surgery R J R S शुरू करने की घोषणा की गई है। तो अस्पताल कहाँ पर मित्रा का? तो कोझिकोड में यह अस्पताल स्थित है। रोबोटिक सर्जिकल उपकरणों द्वारा उपयोग की जाने वाली नवीन तकनीकी सर्जनों को मामले की विशेषता और रोगी के शरीर रचना विज्ञान के आधार पर एक थ्री डी रियल टाइम मॉडल का उपयोग करके एक अनुकूलित योजना तैयार करने में मदद करती है। फिर जॉइंट्स रिप्लेसमेंट सर्जरी करता है, यानी कि ये जो भी रोबोट होंगे वो एक रियल टाइम जानकारी देंगे सर्जनों को कि वर्तमान में स्थिति क्या है, इनकी सर्जरी की जा सकती है, नहीं की जा सकती है, कितने समय में की जाएगी, क्या-क्या चीज़ों की आवश्यकता है और कैसे हम इनकी सर्जरी जल्दी से जल्दी और आसान तरीके से कर सकते हैं। ये सारी जानकारी अब रोबोट्स के द्वारा दी जाएगी। मित्रा अस्पताल कोझिकोड द्वारा जो है ये सर्जरी यहाँ पर शुरू की गई है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, कितने वर्षों बाद भारत ने हॉकी में कोई ओलंपिक पदक जीता है? इकतालीस वर्ष, पचास वर्ष, पिचहत्तर वर्ष या फिर अस्सी वर्ष। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर ए, यानी कि इकतालीस वर्षों के बाद भारत को यहाँ पर ओलंपिक में हॉकी में कोई पदक की प्राप्ति हुई है। देखिए, तो भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने 5 अगस्त 2021 को टोक्यो ओलंपिक में जर्मनी को हराकर कांस्य पदक यहां पर जीत लिया है। कल की ही बात है। मॉस्को में 1980 में ओलंपिक के, ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीतने के बाद से 41 वर्षों के बाद यह हॉकी में पहला ओलंपिक पदक है। यानी कि भारत लास्ट में 1980 में यहाँ पर स्वर्ण पदक जीता था, उसके बाद से भारत को कोई पदक यहाँ पर प्राप्त नहीं हुआ हॉकी में, लेकिन इकतालीस वर्षों के बाद भारत को यहाँ पर कांस्य पदक प्राप्त हुआ है। अब यहाँ पर कप्तान पूछे जा सकते हैं, तो वर्तमान में भारतीय हॉकी टीम के कप्तान कौन है? तो मनप्रीत सिंह जो है वो वर्तमान में भारतीय हॉकी टीम के कप्तान हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। तो भारतीय सेना और रूस के सेना के बीच संयुक्त नौसेना अभ्यास इंदिरा 2021 कहां पर शुरू किया गया है? लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार, वोल्गोग्राड या फिर मॉस्को। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर सी, यानी कि वोल्गोग्राड में यहाँ पर भारतीय सेना और रूस के सेना के बीच अभ्यास इंदिरा 2021 शुरू किया गया है। तो कई बार प्रश्न सीधे पूछ लेते हैं, इंदिरा अभ्यास किस किस के बीच होता है? तो भारत और रूस की सेनाओं के मध्य में इंदिरा अभ्यास होता है। कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो भारत और रूस संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास इंदिरा 2021 4 अगस्त 2021 को रूस के प्रूड बॉय रेंज वोल्गोग्राड में शुरू किया गया है। तो याद रखिएगा, इंदिरा 2021 कहाँ पर हुआ है? रूस में हुआ है। इंदिरा 2020 कहाँ पर हुआ था? तो 2020 वाला जो है भारत में हुआ था। अल्टरनेट चलता रहता है, ठीक है। अभ्यास इंदिरा 2021 भारतीय और रूसी सेना के बीच अंतर संचालन को बढ़ाएगा। अभ्यास का उद्देश्य संयुक्त राष्ट्र के जनादेश के तहत संयुक्त रूप से आतंकवादी विरोधी अभियानों की योजना बनाने, संचालन करने तथा भारत और रूसी सेनाओं के बीच संयुक्त प्रशिक्षण की सुविधा प्रदान करना है। यानी कि दोनों लोगों के, देखिए भारत और रूस बहुत पहले से मित्र हैं। ब्रह्मोस जो है भारत और रूस ने मिलकर के बनाई है, तो ऐसी मिसाइलों को और मिसाइलें विकसित करने के लिए अपनी टेक्नोलॉजी के अंतर संचालन के लिए जो है यहाँ पर इंदिरा दो हज़ार इक्कीस यहाँ पर सैन्य अभ्यास किया जा रहा है भारत और रूस के मध्य में। आगे बढ़ते हैं। तो इनमें से किस पड़ोसी देश के उपग्रह को इसरो के द्वारा दिसंबर 2021 में लॉन्च किया जाएगा? बांग्लादेश, भूटान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान। आंसर की बात करते हैं, सही आंसर है बी, यानी कि भूटान के एक उपग्रह को इसरो के द्वारा दिसंबर 2021 में लॉन्च किया जाएगा। आपको पता भी होगा, इससे पहले भारत ने ब्राजील के अमेजोनिया उपग्रह को यहाँ पर लॉन्च किया था। तो प्रश्न देख लीजिएगा कि क्या पूछा जा रहा है। अगर पड़ोसी देश पूछा जा रहा है तो भूटान का उपग्रह लॉन्च किया था, अगर और दूर का विदेशी देश पूछा जा रहा है तो आपको याद रखना है ब्राजील के अमेजोन, अमेजोनिया सैटेलाइट को भारत के इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया था, ये भी आपको याद रखना है। भारत का इसरो दिसंबर 2021 में एक भूटानी उपग्रह लॉन्च करेगा। उपग्रह का निर्माण चार भूटानी इंजीनियरों के द्वारा किया जा रहा है, जिसे इसरो के द्वारा प्रशिक्षित किया जा रहा है, जिसका पहला चरण पहले ही समाप्त हो चुका है और दूसरा चरण प्रारंभ किया गया है। तो इसरो के द्वारा इनको प्रशिक्षित किया जा रहा है और चार जो वैज्ञानिक हैं वो भूटान के वैज्ञानिक हैं। ठीक है, भारत और भूटान के प्रधानमंत्री भारत और भूटान के प्रधानमंत्री मोदी की अगस्त 2021 की भूटान यात्रा के दौरान थिम्पू में उद्घाटन किए गए दक्षिण एशिया उपग्रह के लिए ग्राउंड अर्थ स्टेशन के साथ अंतरिक्ष सहयोग में भागीदारी की बात की थी। यानी जब भारत के प्रधानमंत्री भूटान गए थे तो वहाँ पर वहाँ के जो प्रधानमंत्री थे उन्होंने यहाँ पर निवेदन किया था कि हम जो है एक उपग्रह लॉन्च करना चाहते हैं, अपना पहला उपग्रह लॉन्च करना चाहते हैं, तो हम चाहते हैं कि आप हमारी मदद करें। तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा था कि ठीक है, हम आपकी उचित मदद करेंगे और आपके वैज्ञानिकों को यहाँ पर पूरी जानकारी प्रदान करेंगे कैसे उपग्रह को लॉन्च किया जाता है, और एक बार आपका उपग्रह जो है वो इसरो के द्वारा लॉन्च किया जाएगा, फिर आपके पास में सारी यहाँ पर टेक्नोलॉजी आ ही जाएगी, तो आप अपना उपग्रह स्वयं भी लॉन्च कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ से शुरू करते हैं 6 अगस्त 2021 मध्य प्रदेश करंट अफेयर के महत्वपूर्ण प्रश्न। आइए देखते हैं पहला प्रश्न। तो मध्य प्रदेश के किस जिले के पुलिस प्रशासन द्वारा गो कोरोना जागरूकता अभियान का शुभारंभ किया गया है? ग्वालियर, जबलपुर, उज्जैन या फिर रतलाम। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर बी यानी कि जबलपुर के द्वारा यहाँ पर गो कोरोना जागरूकता अभियान शुरू किया गया है। क्यों? तो आइए पूरी जानकारी आपको देते हैं। तो जबलपुर पुलिस प्रशासन द्वारा गो कोरोना जागरूकता अभियान का शुभारंभ किया गया है, जिसका नाम विजन जबलपुर रखा गया, ये भी आपको याद रखना है। इस दौरान पखवाड़े भर कोरोना की तीसरी लहर को रोकने के लिए जन जागरूकता फैलाई जाएगी, यानी पंद्रह दिन तक ये जो कार्यक्रम चलने वाला है, जिसमें कि जो आपकी जन जागरूकता फैलाई जाएगी कि कैसे तीसरी जो लहर आने वाली है कोरोना की, उसको रोका जा सके, उसको आगे ना बढ़ने दिया जाए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो मध्य प्रदेश पुलिस के वर्तमान डीजीपी कौन है, याद रखना है, क्योंकि मध्य प्रदेश पुलिस के द्वारा यहाँ पर यह आयोजन किया गया है। तो याद रखिए मध्य प्रदेश पुलिस के वर्तमान डीजीपी विवेक जौहरी हैं। डायल हंड्रेड सेवा को शुरू करने वाला मध्य प्रदेश भारत का पहला राज्य था, ये भी आपको याद कर रखना है। 2015 में डायल हंड्रेड जो है मध्य प्रदेश के द्वारा शुरू की गई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मध्य प्रदेश राज्य तीरंदाजी अकादमी की किस खिलाड़ी को सीनियर वर्ल्ड तीरंदाजी चैंपियनशिप के लिए भारतीय टीम में चुना गया है? चिंकी यादव, करिश्मा यादव, मुस्कान किरार या फिर पूजा पारेख। आंसर की बात करते हैं, सही आंसर है सी यानी कि मुस्कान किरार को यहाँ पर भारतीय सीनियर टीम में चुना गया है, जो कि यहाँ पर तीरंदाजी अकादमी वर्ल्ड तीरंदाजी चैंपियनशिप में जा रही भारतीय सीनियर टीम। ठीक है, कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो देखिए, यूएसए के यंगसन यंगसन शहर में आगामी 19 से 26 सितंबर 2021 तक होने जा रही सीनियर विश्व तीरंदाजी चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश राज्य की तीरंदाजी अकादमी जबलपुर की खिलाड़ी मुस्कान किरार को भारतीय सीनियर तीरंदाजी टीम में चुना गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा मुस्कान किरार का यहाँ पर चयन किया गया है भारतीय सीनियर तीरंदाजी टीम में, जो कि यूएसए में एक यहाँ पर विश्व चैंपियनशिप आयोजित हो रही है, वहाँ पर जो है मुस्कान किरार जाएंगी। मध्य प्रदेश तीरंदाजी अकादमी कहाँ है? तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश तीरंदाजी अकादमी जबलपुर में स्थित है। आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ से शुरू करते हैं static gk का छुपा रुस्तम क्लास। सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए static gk बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जिसे हम सामान्य सचेतता कहते हैं हिंदी में। पहला प्रश्न देखिए, हेनले लूप किस अंग से संबंधित है? लीवर, फेफड़े, हृदय या फिर किडनी। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है डी, यानी कि किडनी से संबंधित है हेनले लूप। अब ये क्या करता है? तो हेनले लूप किडनी से संबंधित है। रक्त का शुद्धिकरण किडनी में होता है और किडनी की सबसे छोटी इकाई क्या होती है? तो नेफ्रॉन। कई बार पूछा गया है कि वृक्क या फिर किडनी की सबसे छोटी इकाई क्या होती है, तो नेफ्रॉन जो है वृक्क की सबसे छोटी इकाई होती है। यहाँ पर जो है रक्त का शुद्धिकरण होता है और इस प्रक्रिया को डायलिसिस भी कहते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। फाइबर ऑप्टिक्स का जनक किसे कहा जाता है? Adam Smith, Vint Cerf, Narendra Kapany या फिर मार्टिन कूपर। अब ये प्रश्न महत्वपूर्ण क्यों है वो भी आपको बताते हैं। सही आंसर सी, यानी कि नरेंद्र कपानी को फाइबर ऑप्टिक्स का जनक कहा जाता है। देखिए तो नरेंद्र सिंह कपानी को फाइबर ऑप्टिक्स का जनक कहा जाता है। इन्हें 2021 में पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया भारत की तरफ से। अब इसलिए ये हमारे लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इनकी अभी हाल ही में मृत्यु भी हो गई है नरेंद्र कपानी की, तो यह प्रश्न हमारे लिए महत्वपूर्ण है। फाइबर ऑप्टिक्स पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर कार्य करता है, तो ये आपको याद रखना, कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन पर कार्य करता है फाइबर ऑप्टिक्स, यह प्रश्न कई बार विज्ञान के प्रश्न पत्र में पूछा जा चुका है। तो सी बिल्कुल इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में टाइम पत्रिका ने किन दो हस्तियों को संयुक्त रूप से पर्सन ऑफ द ईयर 2020 चुना है? Joe Biden, Nancy Pelosi, Joe Biden, Kamala Harris, Joe Biden और डोनाल्ड ट्रंप या फिर जो बाइडन और सुंदर पिचाई। आंसर की बात करते हैं, सही आंसर बी, यानी कि जो बाइडन और कमला हैरिस को यहाँ पर टाइम पत्रिका के द्वारा जो है पर्सन ऑफ द ईयर 2020 चुना गया है। कुछ जानकारी आपको देते हैं। तो जो बाइडन और कमला हैरिस को टाइम पत्रिका ने पर्सन ऑफ द ईयर चुना है। जो बाइडन कौन है? अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति हैं और कमला हैरिस अमेरिका की उनचासवीं उपराष्ट्रपति हैं, ये भी आपको याद रखना है। और अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति कौन है? कमला हैरिस हैं, यह आपको याद रखना है, महत्वपूर्ण प्रश्न होगा। आगे बढ़ते हैं। इनमें से किस ट्रॉफी का संबंध बैडमिंटन से है? Wellington trophy, Davis cup, C K Naidu trophy या फिर उबेर कप। आंसर की बात करते हैं, सही आंसर है डी, यानी कि उबेर कप का संबंध यहाँ पर बैडमिंटन से है। बाकी ट्रॉफियों का संबंध किससे है, आइए देख लेते हैं। तो वेलिंगटन टप जो कप है वो आपका नौकायन यानी रोइंग से संबंधित है, डेविस कप टेनिस से संबंधित है, सी के नायडू ट्रॉफी जो है वो क्रिकेट से संबंधित है और जो आपका उबेर कप है वो बैडमिंटन से संबंधित है। तो चारों कप को यहाँ पर हमने रिवाइज करा दिया। आगे बढ़ते हैं और अगले सेगमेंट की ओर चलते हैं। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं एक पुरातत्व स्थल मध्य प्रदेश का जिसका नाम है सोनागिरी जैन तीर्थ स्थल है। ठीक है, तो सोनागिरी एक जैन तीर्थ स्थल है, यह ग्वालियर से 60 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यहाँ पर नौवीं शताब्दी के कई जैन मंदिर अवस्थित हैं। नौवीं शताब्दी में जो जैन मंदिर बने थे वो अभी यहाँ पर पाए जाते हैं सोनागिरी के अंतर्गत। मुख्यतः यह दतिया जिले के अंतर्गत आता है। यह जैन साधु संत के लिए मोक्ष प्राप्ति हेतु ध्यान लगाने के लिए प्रसिद्ध है। सबसे ज़्यादा प्रसिद्धि क्यों मिली है? तो जो भी जैन साधु संत होते हैं उनको मोक्ष प्राप्ति के लिए जब वे यहाँ पर ध्यान लगाया करते थे उसके लिए प्रसिद्ध है सोनागिरी। यह एक जैन संग्रह, यहाँ पर जो है एक जैन संग्रहालय भी स्थित है। जि जितने लोगों ने यहाँ पर जैन समाधियाँ ली हैं, जो भी यहाँ पर महत्वपूर्ण शिलालेख हैं, वो सब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे सोनागिरी दतिया के अंदर। जैन ग्रंथ के अनुसार आठवें तीर्थंकर चंद्रप्रभु के नेतृत्व में पाँच करोड़ तपस्वियों तपस्वियों ने यहाँ पर मोक्ष प्राप्ति हेतु तपस्या की थी। तो पाँच करोड़ तपस्वियों के साथ में चंद्रप्रभु ने जो है यहाँ पर तपस्या की थी मोक्ष प्राप्ति के लिए, और आठवें तीर्थंकर है चंद्रप्रभु, ये आपको याद रखना है। चंद्रप्रभु देव की नौ दशमलव आठ फीट ऊंची एक प्रतिमा भी यहाँ पर पाई गई है जो पाँचवीं से छठवीं शताब्दी की बताई जा रही है। ठीक है, तो आपको बस याद रखना कि चंद्रप्रभु देव से संबंधित है सोनागिरी। पाँच करोड़ तपस्वियों ने कहाँ पर तपस्या की थी? सोनागिरी में। यह प्रश्न बन सकता है आगामी परीक्षाओं में, ठीक है, क्योंकि अब डीपली प्रश्न MPPSC के द्वारा पूछा जा रहा है। और आपके लिए हम आज जो है पॉलिटी की एक वीडियो लेकर के आने वाले हैं जिसमें दस ऐसे प्रश्न होंगे जो मतलब कि आपका दिमाग हिला देंगे, और अब ऐसे ही प्रश्न आपके MPPSC में पूछे जाएंगे। ठीक है, जो आपके स्टेट स्टेटमेंट वाले प्रश्न होते हैं उनको भी हम वहाँ पर कवर करेंगे, और कुछ ऐसे प्रश्न जो बहुत ही खतरनाक हो सकते हैं आपके एग्जाम्स के लिए, उनको भी हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। आज आपको पॉलिटी की वीडियो देखने को मिल जाएगी। MPPSC, एमपी पुलिस सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण होगी। ठीक है, देखिए प्रारंभ में यहाँ पर कुल एक सौ आठ जैन मंदिर थे, परंतु वर्तमान में एक सौ तीन जैन मंदिर जो है यहाँ पर बचे हुए हैं। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी थी आपके लिए। सोनागिरी दतिया में यह स्थित है। आगे बढ़ते हैं, अगले सेगमेंट की बात करते हैं तो कल के प्रश्न का सही आंसर रविन्द्रनाथ टैगोर। हमने पूछा था आपसे कि जलियांवाला बाग हत्याकांड जब हुआ था तो किसने यहाँ पर अपनी नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने। आइए देखते हैं किस किसने सही आंसर दिया है। माइकल एंजेलो ने यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर दिया है, पूजा दांगी ने बिल्कुल सही बताया है, अर्चना पांडे ने सही बताया है, शिल्पा वानखेड़े का आंसर बिल्कुल सही है, पुरुषोत्तम परमार का आंसर बिल्कुल सही है। उसके बाद में रविंद्र जितेंद्र भारद्वाज ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। उसके बाद में आपका अर्चना पांडे, शिल्पा वानखेड़े, पुरुषोत्तम परमार, इन लोगों ने बिल्कुल सही जानकारी दी। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का कमेंट करने के लिए। ऐसे ही कमेंट करते रहिएगा। आइए देखते हैं आज का प्रश्न कौन सा है जिसे आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। देखिए तो आज का प्रश्न है, जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर कौन थे? इसके बारे में तो आपको बहुत अच्छे से जानकारी होगी अगर आपने भारतीय इतिहास पढ़ा होगा। जैन धर्म और बौद्ध धर्म तो बिल्कुल पढ़ाए जाते हैं। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर कौन थे। ठीक है, ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिए, क्योंकि डेली आपके लिए सुबह साढ़े सात बजे हम यहाँ पर बेहतरीन करंट अफेयर की वीडियो लेकर के आते हैं और दोपहर में साढ़े बारह एक बजे के समथिंग यहाँ पर आज आपके लिए पॉलिटी के महत्वपूर्ण दस प्रश्न देखते हैं आपकी पॉलिटी की कितनी अच्छी तैयारी है, क्या आप दस में से छः प्रश्नों को सही सॉल्व कर पाते हैं, ये आपको प्रैक्टिस सेट में मिलने वाला। अब ऐसे ही प्रैक्टिस सेट हम आपके लिए लेकर के आएंगे जो थोड़े अच्छे लेवल के, हार्ड लेवल के होंगे। ठीक है, तो जल्द ही मिलते हैं पॉलिटी वाली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।